हुआ है वेलकम तो तो दा के मिली इस यूटिव चनल इस अन्जीव कोशल एंड आज का वीडियो आपके लिए लेके हैं हूं यह बताने के लिए कि अगर आपका पास्पोर्ट लोईस्ट रेंग का भी है लोईस्ट रैंग कंट्री का भी है तो भी आप प्लीजिबल अपना वीजा अप्लाई करने के लिए एर वी हवाई एक्जाम्पल है ब्रदर हैं हमारे पास जो UAE के अंदर अपना काम करते हैं बिजनस करते हैं हमारे पास इदर आए इनकी जो नेशनलिटी है वो अफगानिस्तान नेशनलिटी है और बहुत यह डुल रहे थे और नेशनलिटी की वज़ा से क्योंकि वीजा रैंक पास्पोर्ट का रैंक बहुत कम है वह पास्पोर्ट रैंक में आता है तो उस वज़ा से फ्रेड होता है सबी को अफ्रेड रहते हैं कि हमारा वीजा शाहिदे रफ्यूज हो जाएगा लेकिन bijजा लगता है डॉकुमेंटेशन के उपर और आपके फाइल के उपर अगर आपके डॉकुमेंट सही हैं आपके के पास document proper हैं आपके फायर सही है तो आपको वीजा मिलने के लिए बहुत-बहुत chances हैं here we have example first of all आप ये पास्पोर्ट चैक कर लो अफगानिस्ता national के पास्पोर्ट है family के इससा इनका चारो के चारो है family के अंदर और ये इन्होंने मेरे से तर्की का वीजा है जो apply किया था recent visa as you can see तर्की का तो इनका हमने application ready करके दिया और पूरी family को इनको visa मिल गया तो after that हम बात करेंगे थोड़ा document part की तर्की का वीजा apply करने के लिए जो document चाहिए सबसे पहले valid passport होना चाहिए nationality कोई भी हो जैसे मैंने आपको दिखाया है आपका passport minimum minimum 6 month valid रहना चाहिए 6 month और आपका जो UE का visa है ये minimum more than 90 days यानि कि तीन मेने से जादा थोड़ा होना चाहिए तो आप eligible इस visa को apply करने के लिए और जिस भी company का आपका visa है उस company से आपको NOC letter चाहिए, no objection certificate और आपकी 3 month की bank account statement इसमें 6 मीने, 8 मीने, एक साल की bank statement नहीं चाहिए 3 month की bank statement चलेगी और जादा आपको लंबी तोड़े balance जिकाने का भी जूरूरत नहीं अगर आपके account में 8-10,000 का भी balance है तो भी आप eligible हो, visa apply करने के लिए आपके nationality कोई भी हो, आपका profession कोई भी हो second चीज profession है, profession हर एक profession accepted है लेकिन आपके पास में बस 3 मीने का bank account statement और NOC होना चाहिए तो अगे इन से मैं आपको ये visa और passport दिखाना चाहता हूँ और फिर हम बात करेंगे इस भाई से कि इन्होंने हमको किस तरीके से दोड़ा और कितने पैसे हमने इन से चाहर्ज की और application पूरा बनाने के चाहता है तो तो थोड़ा बता सकते है संजीब भाई का ओफिस मैंने यूटूब में चिकिया इसका वेक्सर विब साइट तो उडर से मैंने पता किया पर इसका ओफिस में आया में शार्जा में तो संजीब भाई को मैंने इसे ही बताया कि मेरा passport lowest है तो इसका तुर्की का विज़ा क्या तरीका तो इसने पूरा documents मेरे लिए बनाया और जो प्राइस था हो भी बहुत कमती प्राइस है बाहर से मतलब बहुत कमे इच पासपोर्ट का मच से 600 दरम लिया और तीन दर मेरा विज़ा तुर्की का अप्रूब हो गया और विज़ा आगे पूरा प्राइस तो बहुत शुक्ता है संजीब भाई तो सेकंडी इस विजिन थी डेज इनका वीजा अप्रूब हो के आए यूजली जो वर्किंग आवर्स एंदर हमने बारा से चौदा एप्लिकेशन ने जो लगाई है जिसमें इसी जीरो रिफ्यूज हुआ है तरकी के लिए तरकी के ताइम में अभी के ताइम में आइक अगर आप एक दो मेनिक अंदर-अंदर अप्लाई करो कि आपको बहुत अच्छा सुक्सेस मिलने वाला है वीजा के अंदर जो भी अवेल करना चाहते है इस वीजा को इस ओपर को तो वो कैंडियेट नंबर दिये हुए स्क्रीन के उपर आप कॉल करके अपांड में लेके आफिस कि आप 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 कि आपके आप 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 पो